आज हम आपको बताने जा रहे हैं हनुमान जी महाराज के दो चमत्कारी उपाय व मंत्र जिससे आपकी सारी मनोकामनाएं होंगी पूर्ण और आपका बड़े से बड़ा दुश्मन आपके सामने घुटने टेक देगा। हिंदू धर्म में हनुमान जी का अत्यंत महत्व है। ऐसी मान्यता है कि हनुमान जी की पूजा, उपासना, मंत्र और पाठ से भक्तों के सभी कष्ट दूर होते हैं। धार्मिक मान्यतानुसार श्रीराम की आज्ञा का पालन करते हुए आज भी हनुमान जी भक्तों की रक्षा और कल्याण के लिए पृथ्वी लोक में वास करते हैं। लोगों की हनुमान जी में इतनी आस्था और विश्वास है कि माना जाता है कि बड़ी से बड़ी समस्या का निवारण हनुमान जी की पूजा से हो जाता है। हनुमान जी की कृपा से ही धन, विजय और आरोग्य की प्राप्ति होती है। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, यदि आपके विरोधी प्रतिद्वंद्वियों ने आपका जीवन तनावपूर्ण बना दिया है तो हनुमान जी का चित्र घर में पवित्र स्थान पर ऐसे लगाएं कि हनुमान जी दक्षिण दिशा की ओर देखते हुए प्रतीत हों। यह उपाय आपके विरोधियों को डोट शांत कर धन की वृद्धि करने में सहायक होगा। इसके अतिरिक्त सामर्थ्य अनुसार किसी विशेष पर्व या तिथि पर हनुमान जी का विशेष श्रृंगार करना चाहिए तथा पूरी श्रद्धा व विश्वास के साथ इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है दुर्गते शरण तस्य सर्वशत्रु हरण परम ध्यात्वा पंचमुख रुद्र हनुमंतन दयानिधिम। दूसरा उपाय ऐसा है कि आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएगी। मंगलवार या शनिवार का दिन हनुमान जी की पूजा के लिए विशेष माना जाता है। वैसे तो सब दिन हनुमान जी की पूजा के लिए अत्यंत शुभ है, लेकिन सप्ताह के इन दोनों दिन ही ग्यारह पीपल के पत्ते लेकर साफ जल से धोने के बाद पत्तों पर चंदन से या कुमकुम से श्री राम का नाम लिखकर हनुमान जी मंदिर में इन पत्तों को चढ़ाना चाहिए। ज्योतिष के अनुसार ऐसा करने से आपके जीवन के सभी दुख दूर हो सकते हैं। प्रत्येक मंगलवार या शनिवार को सिंदूर और चमेली का तेल हनुमान जी को अर्पित करने से सभी इच्छाएं पूरी होती हैं।